नमस्कार दोस्तों, एस एन ELECTRICAL ACADEMY के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, ITI जो कि एग्ज़ाम होने वाले हैं, जैसे आपको मैं बता दूँ कि सेशन जो है यानी बैच 21 से 23 वाले स्टूडेंट यानी फ़र्स्ट ईयर के हैं, तो इस बार के सिलेबस को चेंज कर दिया गया है और नए सिलेबस को रखा गया है। तो नए सिलेबस के अकॉर्डिंग ये भी निर्देशित कर दिया गया है कि engineering ड्राइंग का जो पेपर होगा वो पहले जब हुआ करता था तो ऑफलाइन हुआ करता था, अब इस बार आपका engineering ड्राइंग का पेपर ऑनलाइन होगा। तो ऑनलाइन होगा तो इसमें टोटल क्वेश्चन कितने पूछे जाएंगे, तो मात्र छः क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब ये छः क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो इसमें engineering ड्राइंग के किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इस वीडियो में उन्हीं क्वेश्चनों का कलेक्शन लेकर के आपके बीच उपस्थित हुआ हूं। वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। इस वीडियो में आपको एक क्वेश्चन का लेवल का पता चल जाएगा कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, और ये जो है सिलेबस के अकॉर्डिंग ही इस क्वेश्चनों को हम आपके बीच लाए हुए हैं। वीडियो कंप्लीट वॉच कीजिएगा, यहाँ से आपके engineering ड्राइंग के क्वेश्चन 100% मिलेंगे। तो आइए, पहला जो क्वेश्चन है, पहला जो क्वेश्चन है कि निम्न में से किस में ड्राइंग का सही आकार व रूप बनते हैं। तो engineering ड्राइंग में जो व्यू मिलते हैं वो दो टाइप में होते हैं। एक तो आइसोमेट्रिक व्यू जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, तो आइसोमेट्रिक व्यू, और एक होता है ऑर्थोग्राफी व्यू। तो इसमें कहा गया है कि सही आकार किस में मिलता है। आइसोमेट्रिक जो व्यू होता है वो थ्री डायमेंशन में होता है, जैसे इस टाइप के ये बनाए जाएंगे, ये, ये एक तरीके का आइसोमेट्रिक व्यू है। जब इसी फिगर को हम खोल देते हैं, जैसे फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन या थर्ड एंगल प्रोजेक्शन, जब इसको खोल देते हैं तो इसका जो साइज होता है वो सही मिलता है। तो कहने का मतलब है कि किसी भी ड्राइंग का सही आकार किस व्यू से पता चलता है, तो वो जो होता है आइसोमेट्रिक व्यू नहीं होता है, ऑर्थोग्राफी व्यू होता है, जो कि फर्स्ट एंगल और थर्ड एंगल दो टाइप के ही एंगल में ये बनाए जाते हैं, और ये ऐसे होते हैं और इन पर जो भी व्यू है, जैसे व्यू आप देखते हैं ऊपर से देखेंगे टॉप व्यू हो जाएगा, है ये इधर से हो जाएगा, निर्देशित कुछ किया रहेगा जैसे एक से या नहीं भी किया रहेगा तो जो सबसे लंबाई होती है देखने में, लंबाई जिसकी लेंथ बड़ी होती है वो आपका फ्रंट व्यू बन जाता है और बगल वाला एक साइड व्यू होता है। तो इस ऑर्थोग्राफी में प्रोजेक्शन जब बनता है तो उसी हम टॉप कैसा दिखाई देगा उसको निर्देशित कर देते हैं। उसके बाद टॉप हो जाएगा, उसके बाद फ्रंट हो जाएगा, उसके बाद साइड हो जाएगा। तो ये है। तो कहने का मतलब है कि किस व्यू से हमको सही रूप आकार मिलेगा तो वो ऑर्थोग्राफी व्यू होता है। तो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है ऑर्थोग्राफी व्यू, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, दो नंबर जो क्वेश्चन है, इसमें कहा जा रहा है दो नंबर में कि drawing बोर्ड का वह भाग जिस पर टी स्क्वायर का स्टॉक स्लाइड करता है। drawing बोर्ड जब आप देखेंगे तो drawing बोर्ड का कुछ ऐसा आकार होगा और ये जो आकार होगा इस पर बॉटम साइड में, नीचे साइड में पट्टी दो ठे रहती है, ये ऐसी पट्टी रहती है, ये एक तरीके से बेस प्रदान करता है। तो इसमें जो पूछा गया है कि टी स्क्वायर का स्टॉक स्लाइडिंग करता है। अब टी स्क्वायर जो है ऐसे आकृति में आएगा, तो ये इसका ये वाला पार्ट जो होता है ये स्टॉक होता है और ये जो होता है ब्लेड होती है, इसी से हम मेज़र करते हैं। और इस टी स्क्वायर से दो चीज़ों का मेज़र किया जाता है, किसी सतह की समतलता को और साथ ही साथ दो पार्टों के बीच 90 डिग्री के एंगल को। अब ये जब इसको drawing बोर्ड पे हम चलाएंगे तो ये जो है टी स्क्वायर, ये टी स्क्वायर जो है किस पर, किस पार्ट पे ये जो है drawing बोर्ड, drawing बोर्ड के किस पार्ट पे स्लाइडिंग करेगा, तो ये जो साइड है ये चौड़ाई वाला पार्ट, इसी को हम कहते हैं वर्किंग एज या इसी को हम कहते हैं एबोनी एज। इसी पर हम ऊपर नीचे स्लाइडिंग करके अपना कार्य करते हैं। तो ये स्लाइडिंग करने वाला भाग क्या हुआ, वर्किंग एज भी इसे कहते हैं या एबोनी एज भी कहते हैं। तो यहाँ पे जो दिया हुआ है बैटन, बैटन इसी नीचे वाले पार्ट को कहते हैं, लेकिन इसमें वर्किंग एज को पूछा है तो वर्किंग एज जो होगा यहाँ दिया हुआ है एबोनी एज, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, एबोनी एज। इसी का दूसरा नाम जान लीजिएगा, वर्किंग एज भी हम इसे कहते हैं। और जब drawing बोर्ड बनाई जाती है तो हम ऐसी लकड़ी का चुनाव करते हैं जिसमें गांठ न हो। अगला जो क्वेश्चन है, तीन नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि ड्राइंग बोर्ड में प्रयोग होने वाली लकड़ी का कौन सा गुण नहीं है। मतलब ड्राइंग बोर्ड, ये जो अभी पिछले वाले क्वेश्चन में हमने डिस्कशन किया, ये जो ड्राइंग बोर्ड होगा इसमें किस लकड़ी का चुनाव किया जाता है और उस लकड़ी में कौन सा गुण नहीं होना चाहिए। ऑप्शन जो ए दिया हुआ है नरम लकड़ी, नरम वो लकड़ी होनी चाहिए। दूसरा जो है अच्छी तरह उपचारित होनी चाहिए। उपचारित का होने का मतलब है कि वातावरणीय इफेक्टिव नहीं होनी चाहिए, मतलब कहीं नमी आए तो ये मुड़ने वाली नहीं होनी चाहिए। यानी कुल मिला के कहें कि वातावरणीय इफेक्ट जो है इस पर न के बराबर यानी कम से कम होना चाहिए। तो उसी को कह रहा है कि अच्छी तरीके से उपचारित होनी चाहिए। सी जो दिया हुआ है गांठ वाली लकड़ी नई लकड़ी, यानी गांठ वाली नई लकड़ी, गांठ वाली लकड़ी का प्रयोग हम ड्राइंग बोर्ड में नहीं करते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। फोर नंबर जो क्वेश्चन है ये कहा जा रहा है कि टी स्क्वायर का माप लिया जाता है। टी स्क्वायर का माप किससे लिया जाएगा? तो ये देखिए टी स्क्वायर की आकृति ऐसे होती है। अब ये टी स्क्वायर है तो इस टी स्क्वायर को हम इंजीनियरिंग स्क्वायर भी कहते हैं, साथ ही साथ टी स्क्वायर भी कहते हैं, साथ ही साथ एल स्क्वायर भी कहते हैं। तो इसका नाम होता है। अब इसमें ये जो पार्ट है ये स्टॉक होता है और ये वाला जो पार्ट है ये इसकी ब्लेड होती है, इसी पर स्केल बनी होती है और इसी के द्वारा हम किसी भी सतह की समतलता और साथ ही साथ दो पार्टों के बीच 90 डिग्री के एंगल को चेक किया जाता है। तो यहाँ कह रहा है कि टी स्क्वायर का माप किस पार्ट से लिया जाता है, तो ऑप्शन जो है हेड की लंबाई से, यानी इसी की हेड की लंबाई से नहीं, बी जो है ब्लेड की लंबाई से, यानी इसकी बात कर रहा है ये ब्लेड की लंबाई से, तो अभी बताए किसी पर स्केल, इसी को स्केल, यानी ब्लेड की लंबाई से हम मेजर करेंगे, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। फाइव नंबर जो क्वेश्चन है इसमें कहा जा रहा है कि टी वन साइज की टी स्क्वायर की लंबाई क्या होती है। तो टी वन साइज की टी स्क्वायर की जो लंबाई होती है वो एक हज़ार एम एम होती है, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है एक हज़ार एम एम।
यानी ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ध्यान रखिएगा 1000 एम एम होगा। यदि इसी चीज़ को सेंटीमीटर में पूछेगा तो आप जानते भी होंगे कि एक सेंटीमीटर में 10 एम एम होता है, यानी अब इसको सेंटीमीटर में देना है तो इसी में 10 से भाग देंगे तो 10 से इसमें भाग हम देंगे तो ये जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा। यानी कहने का मतलब है कि टी वन साइज का मान अगर एम एम में पूछेगा तो 1000, अगर सेंटीमीटर में पूछता है तो ये 100 सेंटीमीटर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है सिक्स नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि सिक्स नंबर में कि टी स्क्वायर का कौन सा भाग ड्राइंग बोर्ड के वर्किंग एज पर स्लाइड करता है। पिछले वाले क्वेश्चन में ड्राइंग बोर्ड पर स्लाइडिंग का पूछा था तो उस टाइप एबोनी हुआ था, याद रखिएगा। इस बार पूछ रहा है कि ड्राइंग बोर्ड पर टी स्क्वायर का कौन सा पार्ट स्लाइडिंग करता है, यानी वर्किंग करता है। तो ये जो होगा टी स्क्वायर का जो पार्ट होता है वो हेड होता है, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है हेड, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ब्लेड क्या करेगा, ब्लेड किसी सतह की समतलता साथ ही साथ दो पार्टों के बीच 90 डिग्री एंगल को चेक करेगा, तो उस समय ब्लेड होगा। यदि इसी क्वेश्चन में टी स्क्वायर न कह के ये कहता कि टी स्क्वायर ड्राइंग बोर्ड के किस पार्ट पर स्लाइडिंग करता है, तो उस समय आप उत्तर देंगे एबोनी। याद रखिएगा, ड्राइंग बोर्ड का कहेगा तो एबोनी और टी स्क्वायर का कहेगा तो हेड। तो दोस्तों इस वीडियो में हम छह क्वेश्चन को ही रखते हैं। इस क्वेश्चनों को आप कंप्लीट देखिएगा। इस क्वेश्चन में से आपके engineering ड्राइंग, जो कि इस बार नए सिलेबस के अकॉर्डिंग पहली बार ITI का एग्ज़ाम engineering ड्राइंग का ऑनलाइन होने वाला है, इसमें से क्वेश्चन आपको 100% मिलेंगे। तो कम वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर कीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।